नमस्कार साथियों तो कैसे हो आप सभी? उम्मीद है मुझे आप सभी अच्छे होंगे, चुस्त होंगे, तंदुरुस्त होंगे एंड स्वस्थ होंगे। तो मेरा बार बार यूट्यूब के माध्यम से आपको मैं बार बार जो है कृषि से संबंधित जो अनेकों जानकारी जो है साझा करता रहता हूँ या भेजता रहता हूँ। तो मेरा, मैंने पहले ही बोला कि मेरा मेन मकसद क्या होता है कि अपने युवा साथियों को जागरूक करना और लोगों को जो है रोज़गार के साधन जुटाने में मदद करना। तो मैं आपको बताता रहता हूँ कि बार बार जो है कृषि के संबंधित, कृषि कृषि के रिगार्डिंग जो है अनेकों जानकारी भेजता रहता हूँ यूट्यूब के माध्यम से। हमारा यूट्यूब चैनल नाम है Natural FarmingIn Himachal. आप अगर कृषि से संबंधित कोई भी जानकारी चाहिए तो Natural FarmingIn Himachal में जाएँ और अनेकों जानकारियाँ पाएँ। तो आज हम बना रहे हैं वीडियो मूली, शलगम, सरसों का साग और ओहरे के साग के बिजाई के ऊपर जो है वीडियो बना रहे हैं। तो वीडियो को जो लास्ट तक जरूर देखें, साथ में चैनल को like, comment, share and subscribe जरूर करें दोस्तों। सब्सक्राइब के बेल आइकन के ऑल बटन पर क्लिक करें ताकि आगे से जो भी जानकारी साझा करूं उसकी नोटिफिकेशन सबसे पहले आप तक पहुंच सके। तो सबसे पहले चला हुआ है जुताई का काम। तो दो से तीन बार जो खेत की जुताई कर ले, क्योंकि आजकल ज़मीन में मॉइस्चर बहुत ज़्यादा होता है। सबसे पहले एक बार जुताई करे तो उसको खुला छोड़ दे ताकि धूप की धूप से वो सूख जाए, खेत सूख जाए। तो आजकल आपको पता है बरसात का सीज़न चला हुआ है, बरसात अभी बारिश हुए तो बरसात तो लगभग रोकी गई है अभी, तकरीबन काफ़ी दिन हो गए, तो तभी भी ज़मीन में मॉइस्चर बहुत ज़्यादा है। तो इस मॉइस्चर को जो इतना मॉइस्चर रखे कि बीज सड़े ना, बस। अगर ज़्यादा मॉइस्चर होगा तो बीज जो सड़ जाएगा। तो ये देख सकते हैं ये अच्छा मॉइस्चर, मतलब तीन तीसरी बार हम जुताई कर रहे हैं तो ज़मीन में नमी बहुत अच्छी है। तो इस नमी की वजह से तकरीबन तीन दिन में खेत खेत से बीज जो है अंकुरित होकर उगने स्टार्ट हो जाएगा। तो उस टाइम भी मैं आपको वीडियो के माध्यम से बताऊंगा कि आज जो है बीज जो अंकुरित होकर जमने या उगने स्टार्ट हो चुका है। तो ये सुबह सुबह का समय है, बिल्कुल सूरज भगवान के दर्शन कर लीजिए सब आप सब आप सभी। तो इस सूर्य भगवान की रोशनी जो डायरेक्ट बिल्कुल ऊपर पड़ रही है, तो इससे जो है फोग ज़्यादा आ रही है और फोग की वजह से वीडियो वीडियो जो थोड़ी धुंधली हो रही है। तो माफ़ कीजिएगा अगर वीडियो में कोई कमी रही तो माफ़ कीजिएगा, क्योंकि सूरज भगवान की रोशनी डायरेक्ट आ रही है तो इसकी वजह से थोड़ा फोकस नहीं हो पा रहा है और फोकसिंग की वजह से जो है वीडियो अच्छी नहीं आ रही है। तो एक साइड से एक साइड से अच्छी आ रही है, दूसरी साइड से जो है मतलब फोकसिंग नहीं हो रही है। तो इस इस हिसाब से आप बैल से जुताई कर ले, बिल्कुल देख सकते हैं आप कैसे जुताई की जाती है, कैसे जो है एक मिट्टी को बैलों द्वारा कैसे मतलब देख सकते हैं आप, ये बहुत टफ काम होता है बैलों के लिए, कैसे मिट्टी को खींचना और इसको जो है मतलब चीरना, धरती का सीना चीरना, देख सकते हैं आप। अगर ये बैल ना होते तो कैसे? पहले तो बैल से होता, आजकल तो बतेरे जो है साधन आ चुके आ चुके हैं, जैसे मिनी टिलर, ट्रैक्टर, बहुत साध, बहुत से साधन जो है लोगों के पास आ चुके हैं, क्योंकि पुराने समय में तो बैलों से ही जुताई की जाती थी। आज हमारे पास अभी भी बैल है। तो मैं भी बैलों से जो जुताई कर रहा हूँ तो देख सकते हैं आप, आपके सामने जुताई कर रहे हैं। तो आज जो हम बिजाई करेंगे मूली, शलगम, सरसों का साग और ओरे का साग। चार चार आइटम, चार आइटमों के बिजाई करेंगे ताकि अगर आइटम ज़्यादा हो तो रेट भी अच्छा मिलता है और एक दुकान में ही उनको जो चार चार आइटमें मिल जाएगी तो माल जल्दी बिक जाता है। तो जुताई के बाद जो खेत को जो डेकोरेशन कर ले, हिसाब से डिवाइडेशन कर ले, बिल्कुल पाँच छः भागों में डिवाइडेशन कर ले, विभाजित कर ले ताकि हमें इन विभाजित भागों में बीज लगाने में आसानी हो सके। ये देख सकते हैं, अगर हम विभाजन नहीं करेंगे तो बीज कैसे लगाएँगे, क्या पता चलेगा कि हमने कहाँ बीज लगाया और कहाँ कौन सी जगह छूट गई है। तो इसलिए हम विभाजन इसलिए करते हैं ताकि एक लाइन में जाएँ, उसको कंप्लीट करें, तभी दूसरी लाइन पकड़ें। तो इससे जो है बीज भी हर जगह पहुँच जाता है और बीज लगाने में आसानी होती है और बीज भी मतलब अच्छी फसल पैदावार भी अच्छी होती है, कोई भी जगह छूटती नहीं है। तो मेरा जैसे आपको पहले ही बताया, मेरा मेन मोटिव होता है लोगों को जो है स्वयं के स्वरोजगार के साधन तलाश करने में या जुटाने में मदद करना। जो मेरे युवा साथी आजकल जो है देख सकते हैं आप, कोरोना की वजह से, कोरोना काल की वजह से कुछ कंपनियों से निकाल दिए गए, कुछ घर में हैं, कुछ कुछ लोगों का काम घट गया, तो इसकी वजह से बहुत से लोग जो घर में हैं और बहुत से युवा साथी जो तैयार हो रहे हैं। और आजकल आपको पता है गवर्नमेंट के पास इतनी सारी जॉब तो है नहीं कि सब बंदों को जो है, सब लड़कों को जॉब दी जाए या सब लड़कियों को जॉब दी जाए या सभी लोगों को जॉब दी जाए, नौकरी दी जाए। तो आज डे बाई डे जो पॉपुलेशन इंक्रीज़ हो रही है, कितनी कितनी एक दिन में हज़ारों लाखों के हिसाब से जो बच्चे पैदा हो रहे हैं, तो आने वाले टाइम में जो है पॉपुलेशन जो है बढ़ा रहे हैं। इसकी वजह से सरकार जो इतनी नौकरियाँ नहीं दे सकती, क्योंकि सरकार के पास इतनी नौकरियाँ है ही नहीं। तो मैं इस वजह से मेरा मेन मोटिव है लोगों को स्वयं के स्वरोजगार के साधन जुटाने में मदद करना। तो मेरा मकसद है कि लोग जो अपने स्वयं के स्वरोजगार के साधन तलाश करें और अपना स्वयं के मालिक बने। तो ये हमारा स्पार्कल वाइट बीज जो है मूली का हाइब्रिड बीज है, ये स्पार्कल वाइट नाम से ये डिब्बे हैं मूली के बीज के। पैकेट भी मिलते हैं, मैंने डिब्बे लाए क्योंकि पैकेट भी सेम होता है स्पार्कल वाइट के और डिब्बे भी सेम होते हैं। आपको चॉइस चॉइस के हिसाब से आप डिब्बा भी खरीद सकते हो और पैकेट भी खरीद सकते हैं। हाइब्रिड बीज है ये, सफ़ेद मूली का बीज है।
और साथ में लगाएँगे हम ये सलगम का बीज, साथ में ओरे का बीज भी है, ओरे के साग का बीज, साथ में सरसों के साग का बीज। तो हम चार आइटमें जो खेत में बिजाई करेंगे। सबसे टफ आइटम होती है साग की बिजाई करना और सलगम की बिजाई करना, क्योंकि इसका, इनका सीड जो बहुत बारीक होता है, इनको कैसे लगाया जाएगा वीडियो के माध्यम से बताऊँगा कि इनकी बिजाई कैसे की जाती है। तो वीडियो को जो लास्ट तक देखे, साथ में सीखे कि इनकी बिजाई कैसे की, की जा सकती है। ज़रूरी नहीं कि आप जो मतलब देखें ना, वीडियो देखना चाहिए, हर चीज़ का नॉलेज होना चाहिए, क्योंकि कभी भी ज़रूरत पड़ सकती है आप अपने किचन गार्डन गार्डन में या क्यारी में या गमलों में अपना साग वगैरह या मूली लगा सकते हैं। तो वीडियो को देखकर जो आप इस तरह से बिजाई कर सकते हैं। तो अगर बिजाई ना भी करें तो हमेशा हर चीज़ का कहते हैं कि हर चीज़ का ज्ञान होना ज़रूरी है। जिसके पास हर चीज़ का ज्ञान होता है वो कहीं भी मात नहीं खाता है। तो हर चीज़ बंदों के पास हर चीज़ का ज्ञान होना चाहिए। तो सभी लोग जो वीडियो देखें, जो भी मेरे साथी यूट्यूब साथी हैं, और शेयर भी ज़रूर करें। तो ये मूली के बीज का डिब्बा जो हम निकाल रहे हैं, इसको जो है ऐसे निकाला जाता है, बीज बीज का डिब्बा निकालें और इसको देख सकते हैं ये ब्राउन कलर का बीज सीड्स जो है भूरे कलर का। तो इसको जो एक बर्तन में डालें आप, और ताकि हमें जो है बर्तन में डालकर बीज उठाने में और लगाने में आसानी हो। तो ये देख सकते हैं स्पार्कल वाइट बीज जो है 400 ग्राम की पैकिंग है, एक हज़ार दस रुपये इसका प्रिंट रेट है। तो ये देख सकते हैं इसको, इसकी जो बर्तन में डालने के बाद जो इसको, इसकी बिजाई जो है ऐसे करें ताकि इसका बीज जो बारीक होता है। पहले तो हम मिट्टी में मिक्स करके लगाते थे, आजकल थोड़ा बीज जो है वाइट सफ़ेद मूली का थोड़ा मोटा बीज आ रहा है, तो हमें जो है आदत भी पड़ चुकी है, क्योंकि काफ़ी सालों से हमारा काम ही ये प्रोसेस ही है, काम ही ये कृषि का। तो हमें जो एक्सपीरियंस हो चुका है कि इसको बीज को कैसे लगाना चाहिए और कैसे फेंकना चाहिए। तो हम बिना मिट्टी के मिट्टी के मिक्स किए भी फेंक देते हैं या बीज जो है लगा देते हैं ज़मीन में। तो इसके बाद ये सलगम का पाउच फाड़ा, इसको पाउच को जो है ऐसे मिट्टी को, मिट्टी में मिक्स करके लगाया जाता है इसको, क्योंकि बीज जो बारीक होता है इसको मिट्टी में डाल दें, कढ़ाई में मिट्टी डालें, मिट्टी में डालें, उस बीज को डालें और इसको जो अच्छी तरह से मिश्रित कर ले। इस पाउच में बीज था, मैंने बीज अभी डाल दिया क्योंकि मैं वीडियो भी खुद बना रहा हूँ और बीज भी डाला। तो इसको बिल्कुल ऐसे डालें, मिश्रित करें ताकि जो बीज लगाने में आसानी हो चुके। तो आगे सरसों का बीज भी डालूँगा, वो बताऊँगा कि कैसे डाल मतलब कैसे बीज डालें, क्योंकि सरसों का बीज भी सेम बीज होता है, सरसों और एक और सलगम का सेम बीज होता है। हम पहचान नहीं कर सकते कि कौन बीज कैसा है अगर पैकेट में बाहर लिखा ना हो तो। सेम एक जैसा कलर भी, मतलब साइज़ भी बिल्कुल, दाने भी बिल्कुल एक जैसे होते हैं। तो ये देख सकते हैं इस तरह से मिट्टी में मिक्स मिश्रित करके लगाएँ। सलगम को हमने बीच में इसलिए लगाया क्योंकि जो गांव के बच्चे होते हैं, अगर हम इसको साइड में लगाएंगे तो वो निकाल के ले जाते हैं और हमें निका खाने से कुछ नहीं होता दोस्तों। अगर बच्चे खाने आते हैं और खाने के मतलब खाते कम और तबाही ज़्यादा करते हैं, इनको हम भी मूली वह बीच में आएँगे और मूली की फ़सल बर्बाद करेंगे। साथ में सलगम भी, एक सलगम खाएँगे, तीन फेंक के, तीन उखाड़ के फेंक के चले जाएँगे। तो इससे हम इसलिए बचाने के लिए हम बीच में लगानी पड़ती है ताकि फ़सल बच जाए। तो हमारे पास तीन चार आइटम हो गई तो मार्केट में मैंने आपको पहले बोला कि रेट भी अच्छा मिलेगा और बिक भी जल्दी जाएगा माल। तो इस तरह से हमने एक सेंटर वाली आधी लाइन जो है सरगम की बिजाई की, आधी मूली की की। इसके बाद ये सरसों का साग की, साग का बीज है, सरसों के साग का बीज। बिल्कुल देख सकते हैं आप कितना बारीक बीज है इसको जो है मिट्टी में मिट्टी में डाला जाएगा और मिश्रित की जाएगी। बिल्कुल सेम बीज होता है तीनों, सलगम का भी, सरसों के साग का भी और एक साग का बिल्कुल सेम बीज होता है। इसको इस तरह से डाले मिट्टी में। सलगम का बीज भी मैंने ऐसे ही डाला, तो इसको ऐसे डाले और इसको जो मिट्टी को जो है अच्छे से मिश्रित कर ले। मिश्रित करने के बाद जैसे सलगम के बीज बीज लगाया उसी तरह से इसको जो है लाइन लाइन या जहाँ लगाना चाहते हैं आप वहाँ लगा दें। मेरे जो भी साथी संबंधी जो आजकल साग लगाने का सेशन चला हुआ है, तो इस साथ में लगा रहे हैं हम ओरे का साग। तो साग लगाने का सेशन चला हुआ तो आप किचन गार्डन में या अपने गमलों वगैरह में साग लगाना चाहते हैं तो बिल्कुल इसी विधि द्वारा जो है बिजाई करें ताकि जो है अच्छे से अच्छे पैदावार और अच्छी इनकम और अच्छा इनकम जिन अगर जो किचन गार्डन में लगाना चाहते हैं अपने लिए तो इनकम ना भी हो तो भी फ़सल जो है अच्छी हो उनको खाने के लिए। नेचुरल नेचुरल प्राकृतिक साग जो इसको कहते हैं कि हरा हरे साग खाने से बहुत ज़रूरी होता है। डॉक्टर साहब भी सलाह देते हैं कि बॉडी के लिए हरी सब्जियाँ बहुत ज़रूरी होती है। तो ये हमारी अपनी सब्ज़ी है नेचुरल। तो इसको जो है इस अंदरी लाइन में साग लगाएँगे। अंदरी लाइन में क्या होता है, साग इसलिए लगाया जाता है क्योंकि यहाँ मूलियाँ भी जो साइड साइड में मूलियाँ हमेशा कम कम होती है, तो इसलिए साइड साइड में हमने दो साइड साग लगा दिया और बीच में सलगम लगा दिए। तो आई होप आपको मेरी वीडियो अच्छी लगी होगी दोस्तों। तो चैनल को जरूर like comment share and subscribe करें। सब्सक्राइब के बेल आइकन के ऑल बटन पर क्लिक करें ताकि आगे से जो भी जानकारी साझा करूँ उसकी नोटिफिकेशन सबसे पहले आप तक पहुँच सके। तो बीज लगाने के बाद इसको जो मिट्टी में दबाना पड़ता है, मिट्टी से ढकना पड़ता है, क्योंकि अगर हम इसको दबाएंगे नहीं तो बीज अंकुरित कैसा होगा, बीज में मॉइस्चर कैसे आएगा और बीज उगेगा कैसे। इसलिए बीज को जो है मिट्टी डालनी पड़ती है। मिट्टी ऊपर मिट्टी हम जो एक बैलों से डालते हैं। एक हमने लकड़ी का बनाया होता है एक औज़ार, जो देसी औज़ार, इसको हम अपनी भाषा में बोलते हैं डा। डा दिया जाता है, बिल्कुल समतल इस तरह से दिया जाता है ताकि एक पाँव से दे, ताकि मिट्टी ज़्यादा ना ढुले। अगर मिट्टी ज़्यादा ढुलेगी तो बीज जो है साथ में चला जाएगा। बिल्कुल एक पाँव से ही दें, एक पाँव ही रखें बाहर ताकि जो है कम बाहर पड़े और कम मिट्टी ढुले और बीज जहाँ का है वहीं रह जाए।
तो देख सकते हैं बिल्कुल इस तरह से एक ये मेरे बैल है, मेरे पापा और मैं वीडियो कवरेज कर रहा हूँ। तो देख सकते हैं इस तरह से आप अपने खेतों में, किचन में, किचन गार्डन में, मतलब क्यारियों में इस तरह से या गमलों में इसी तरह से जो है बिजाई करें। आजकल जो सीज़न चला हुआ साग का सीज़न, मूली साग का सीज़न है, मूली का, शलगम का, फ्रासबीन का, धनिए का और पालक के साग का, जो जो भी अभी हम बड़ी जो धनिया भी लगाएँगे, नेक्स्ट में धनिया लगाएँगे, सब कुछ लगाएँगे, उसके ऊपर भी वीडियो बनाऊँगा। तो धन्यवाद दोस्तों, हमने बीज लगा जो लगा दिया है। तो आई धन्यवाद दोस्तों, जय हिंद, जय हिमाचल, जय किसान।